हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे और सारे भाई फिट होंगे। तो भाई आज की वीडियो में हम अपनी गाड़ी की MODIFICATION के ऊपर बात करने वाले हैं। पर देखो यहाँ पे ना सिर्फ MODIFICATION के ऊपर बात नहीं होने वाली, यहाँ पे होने वाली है जब आपकी MODIFICATION ओवर बन जाए और आपको पता भी ना चले। तो भाई आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कौन सी ऐसी एक्सेसरीज होती हैं जिसको लगाने के बाद आपकी गाड़ी ओवर लगने लग जाती है। ओवर मीन्स मतलब हद से ज़्यादा कुछ भी अगर हम गाड़ी में कर देंगे ना तो फिर उसका लुक उतना अच्छा नहीं आता है। देखो हमने एक गाड़ी रखी है, हम अगर उसमें कुछ भी लगाएंगे ना हमें वो पसंद आएगा ही आएगा ऑब्वियसली, बट एक कुछ विजन भी होता है वो ख़राब हो जाएगा। जैसा गाड़ी का हमें लुक चाहिए वैसा तो हमको मतलब फील मिल सकता है कि हाँ हमने चीज़ लगाई अच्छा लग रहा है, बट शायद से वो उसको रियलिटी में उतना अच्छा लुक नहीं दे रहा होगा। आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर आपको देना चाहूँगा। मुझे पता है बहुत से लोग ऑफेंस हो जाएंगे कि भाई यार ये चीज़ें हमने लगा रखी हैं, ये वो। देखो ऐसा है, सबका अपना अपना विजन होता है और उनके विजन के हिसाब से वो गाड़ी अच्छी लग रही होती है, ठीक है। मेरे को इसमें कोई इशू नहीं भाई, सबके अपनी अपनी चॉइसेस होती है। बट मैं यहाँ पर आपको अपना जो छः से सात साल का एक्सपीरियंस है ना रिगार्डिंग दिस, उसके रिलेटेड मैं आपको पांच MODIFICATION बताऊंगा जो आपकी गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा ओवर कर देते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। देखो भाई, सबसे पहले हम एक चीज़ को समझ लेते हैं कि आपकी गाड़ी का बेस कलर कौन सा है और आपने उसके ऊपर काम कौन से कलर पे करा रखा है। जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सामने वाइट कलर की गाड़ी है मेरी, इसके ऊपर देखो एक थीम रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर ये ब्लैक कलर की होती तो उसके हिसाब से हम कॉम्बिनेशन बनाते। अभी ये बिल्कुल वाइट कलर की गाड़ी है तो हमने इसमें जो बेस्ट थीम सेलेक्ट कर रखा है वो वाइट एंड ब्लैक का कर रखा है, जो इस पर सूट भी करता है। अब सेम चीज़ आपको भी समझनी होगी कि आपकी गाड़ी का बेस कलर कौन सा है। देखो मैंने बहुत बार नोटिस कर रखा है, बहुत से लोग क्या करते हैं, वाइट कलर की गाड़ी है उसके ऊपर ब्लैक करा दिया, ऑरेंज करा दिया, ग्रीन करा दिया, इतने सारे मल्टी कलर करा देंगे, उससे गाड़ी का लुक अच्छा नहीं, बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाएगा, जिससे देखने में बिल्कुल भी प्लीजेंट लुक नहीं आएगा आपको। तो यही हमारा पहला पॉइंट है कि गाड़ी में आप कोशिश करिए मिनिमम से मिनिमम कलर यूज़ करो और एक ऐसा कंट्रास्ट, एक ऐसा थीम सेलेक्ट करो गाड़ी पे जो उसे एक प्लीजेंट लुक दे, प्लस देखने में भी अच्छा लगे। देखो कलर कॉम्बिनेशन नाम की भी चीज़ होती है, मैंने बहुत नोटिस कर रखा है, बहुत सी गाड़ियों में कुछ भी लगा देते हैं भाई। देखो वाइट कलर की गाड़ी है, छत उसकी ब्लैक कर देंगे, नीचे से ग्रीन लगा देंगे, इधर से पीछे से ऑरेंज कर देंगे, मतलब समझ रहे हो ना, वो सर्कस की कार लगने लग जाती है। वो फिर एक MODIFICATION नहीं कहते, उसे हम ओवर में ही काउंट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यही है कि आप जब भी ऐसा कुछ करवाओ, रैप करवाओ, कुछ भी करवाओ, तो एक पहले थीम डिसाइड करो गाड़ी का कि आपको कौन से कलर की गाड़ी मतलब प्लीजेंट लगेगी। अपने हिसाब से भी चलो, क्योंकि दुनिया वालों के हिसाब से तो भाई वो गाड़ी कभी बन ही नहीं पाएगी। तो अपना जो इमेजिनेशन वाला बॉक्स है ना, उसे खोलना पड़ेगा यहाँ पे आपको। इसीलिए सबसे पहला पॉइंट यही है, जो कलर कॉम्बिनेशन है उसे मेंटेन रखें, गाड़ी में ज़्यादा कलर अवॉइड करें। उसके बाद देखो सेकंड पॉइंट पे आते हैं। तो सेकंड पॉइंट पे जाने से पहले देखो मेरी गाड़ी में एक चीज़ आप नोटिस करो, आपको इसमें कितने स्टिकर दिख रहे हैं। एक मेरे मतलब यूट्यूब का मैंने स्टिकर इसके ऊपर लगा रखा है, उसके बाद एक एडवोकेट का स्टिकर लगा रखा है।
बाकी पीछे से आपको कोई स्टिकर दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिखेगा, क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा एक चीज़ यहाँ पे मैटर ये करती है कि आपकी गाड़ी में कभी भी ओवर स्टिकर नहीं होनी चाहिए। अगर गाड़ी में ओवर स्टिकर है ना तो आदमी पढ़ने में ही रह जाएगा और गाड़ी का लुक जो है ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा उसकी नज़र में। तो इसीलिए यहाँ पे एक चीज़ का आप ध्यान रखो, कभी भी आप गाड़ी में कोई भी स्टिकर लगाते हो तो सबसे पहले तो उसकी ऐसी पोजीशन रखो वो एक अपीलिंग पोजीशन में आए। सबसे बड़ा मैंने देखा है बहुत से लोग क्या करता है, देखो उनके हिसाब से ठीक होगा, नो ऑफेंस, यहाँ पे बहुत बड़ा बड़ा अपना लिखा लेते हैं तो यार देखो वो उतना नहीं जमता। या तो एक अगर हम लेवल की बात करें ना, यहाँ पे काफ़ी हद तक लोग लिखाते हैं, अच्छा लगता है। आपने कभी भी देखा होगा ना जो बड़े बड़े मतलब अगर फॉर एग्जांपल हम एक वाटर पार्क का एग्जांपल लेते हैं तो कभी भी आप कहीं जाएंगे ना वाटर पार्क में तो हमेशा वो यहाँ पे छोटा सा लगाते हैं, कभी तो इतना बड़ा तो कभी लगाते नहीं है ना यहाँ पे लगाते हैं। तो वो एक ऐसी पोजीशन में सेट करते हैं जिससे उसका लुक बहुत ही अच्छा आता है और अच्छा भी लगता है गाड़ी में, ऐसा नहीं है ओवर लग रहा है कहीं से। ये हमारा दूसरा पॉइंट रहता है कि जब भी आप गाड़ी में स्टिकर वर्क कराओ तो मिनिमम लिखाओ। जैसे कि आपको पता होगा ना, अगर आप अपनी कास्ट वगैरह लिखाओगे उसके ऊपर चालान हो सकता है आपका, तो ये भी एक ऑफेंस में आता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हम बात करते हैं अब अपने तीसरे पॉइंट के ऊपर। देखो जैसे कि आप गाड़ी देख सकते हो सिंपल लुकिंग है, काफ़ी डिसेंट लगती है। अब यहाँ पे मैंने एक चीज़ नोटिस कर रखी है, आपने देखा होगा कुछ कुछ मॉडल में जो है कंपनी साइड डेकल्स देती है। डेकल से मेरा मतलब ये है कि पूरे बॉडी में ना स्टिकर लगे होंगे, वो कुछ टॉप मॉडल में आते हैं, हालांकि इस वेरिएंट में भी आते हैं। मतलब ऑल्टो एट हंड्रेड का एक वेरिएंट आता है जो 2013 के आसपास लॉन्च हुआ था, उसे हम कहते थे एनिवर्सरी एडिशन। उसमें आपने देखा होगा यहाँ पे स्टिकर लगा होता था पीछे से। तो देखो कंपनी का हिसाब से तो ठीक है, बट मैं पर्सनली बोलना चाहूँगा कभी भी आप अगर ये केरला की गाड़ियाँ देखेंगे जो मतलब एक लेवल की MODIFICATION करते हैं ना, वो कभी भी गाड़ी में ओवर डेकल्स नहीं लगाते हैं। इवन डेकल्स वो यूज़ करते ही नहीं है, वो सिर्फ अपनी गाड़ी को सिंपल रखना जानते हैं। और देखो सिंपल ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर मैं आपको आज के लेवल के हिसाब से बताऊँ ना, तो जितनी गाड़ी ज़्यादा सिंपल होगी ज़्यादा वो अच्छी लगेगी। तो ये चीज़ आप समझो। तो यही कहना चाहूँगा कि गाड़ी में जितने डेकल्स वगैरह होते हैं ना, ओवर डेकल्स देखो लिमिटेड तो अच्छे लगते हैं। जैसे अगर हम बोलेरो के एग्जांपल लें तो बोलेरो का तो जेड एल एक्स वेरिएंट आता है, उसमें आपने देखा होगा साइड से डेकल्स मिलते हैं। वहीं अगर एस एल एक्स या उससे नीचे वाले वेरिएंट्स में जाएंगे तो उसमें आपको कोई भी बॉडी डेकल्स नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पर वही पॉइंट है। तीसरे पॉइंट में गाड़ी में जितने ज़्यादा डेकल्स होंगे उतनी ही ज़्यादा अनइवन लगेगी, स्पेस कम लगने लग जाता है। पता है गाड़ी में ऐसा लगता है ना गाड़ी छोटी सी है। कभी आप हिसाब लगाना, देखना खुद अपने हिसाब से, गाड़ी में जितने ज़्यादा डेकल्स होंगे ना आपको लगेगा कि गाड़ी बहुत छोटी सी है, स्पेस कम है, चाहे वो कितनी बड़ी सेडान हो या कोई भी बड़ी गाड़ी हो, उसमें इशू आता ही है। ठीक है, तो ये हमारा तीसरा पॉइंट हो गया। उसके बाद भाई अब हम बात करते हैं अपने चौथे पॉइंट के बारे में। तो चौथे पॉइंट में देखो मैं एक ही चीज़ रखता हूँ, एक्सेसिव क्रोम को। हल्का क्रोम नहीं, एक्सेसिव क्रोम। अब देखो यहाँ पे क्रोम से मुझे पता है बहुत से लोग ऑफेंड हुए होंगे। देखो मेरे पास मेरी गाड़ी में बहुत सारा क्रोम लगाया था मैंने पहले, समय के साथ हटाया, बट मैंने एक चीज़ नोटिस कर रखी है ना, हम लोगों में मतलब क्या बात है कि थोड़ा सा एक क्रोम लगाएंगे फिर दूसरा लगाएंगे तीसरा लगाएंगे, मतलब पूरी गाड़ी जो है क्रोम से भर देंगे। अब देखो वाइट गाड़ी में क्रोम उतना प्लीजेंट नहीं लगता। वहीं अगर ये ब्लैक वेरिएंट होती, फॉर एग्जांपल वरना ले लेते हैं या कोई सी भी ब्लैक गाड़ी ले लेते हैं, अगर आप उसमें क्रोम का वर्क कराते हो तो आप खुद ही इमेजिन करो कितनी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे बस इतना ही कहना चाहूँगा कि एक्सेसिव क्रोम हमेशा बेकार ही लगता है। ज़्यादा क्रोम आप गाड़ी में लगाओगे तो गाड़ी में का जो लुक है ना बिल्कुल ख़त्म हो जाता है।
फिर वो पता है जहाँ तक है ना मज़ा नहीं आता है। फिर वो कॉमन, एक तो पता है क्रोम में क्या बात है ना, वो कॉमन है, हर गाड़ी में आपको क्रोम दिख जाएगा। किसी भी कार एक्सेसरी शॉप में आप जाओगे, उसको कुछ भी क्रोम के लिए कहोगे ना, सारे क्रोम के कंपोनेंट्स दिखा देगा। ऐसे ऐसे कंपोनेंट्स होंगे जो हमने देखे तक नहीं होंगे इस गाड़ी के। सच में भाई, अभी मेरे को याद है आई थिंक एक ऑल्टो का यहाँ पे भी क्रोम आता है, इस लाइट के लिए भी क्रोम आता है और यहाँ पे क्रोम बिडिंग आती है। तो समझ सकते हो कितना ज़्यादा क्रोम ही क्रोम है। हालांकि वो जो बीच वाला पार्ट है वो तो अच्छा लग सकता है, बट कुछ अननेसेसरी पार्ट होते हैं और हम लोग क्या होते हैं उसे ले लेते हैं, हाँ चलो अच्छा लगेगा, बट सच्चाई ये है कि ज़्यादा क्रोम भी गाड़ी को ख़राब लुक देता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, हल्का क्रोम बेस्ट रहता है, ओवर क्रोम हमेशा गाड़ी को बेकार ही बनाता है। पे हमने चार पॉइंट्स अपने डिस्कस कर लिए ओवर एक्सेसरीज के रिलेटेड। अब हम एक पॉइंट करेंगे लास्ट वाला, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी मुझे लगता है कुछ लोगों को जानना चाहिए। देखो भाई, सबसे पहली बात तो इसमें ना बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं। देखो एक चीज़ आप समझ लो, जो चीज़ जिस गाड़ी के लिए बनी है वो उसी गाड़ी में अच्छी लगेगी, ये चीज़ मानो। अब इसमें ये रियर वाइपर मत ले लेना, हाँ ये इसमें भी अच्छा लग रहा है, बट कुछ होती हैं चीज़ें। सबसे पहले आपको एग्जांपल बताता हूँ, मैंने एक ऑल्टो हंड्रेड देखी थी, इवन ऑल्टो देखी थी या फिर एट हंड्रेड, बहुत सारी छोटी गाड़ियाँ देख रखी हैं, उसमें भाई पीछे स्टेप नहीं लगाई है उन लोगों ने, जैसे आपने देखा होगा ना थार और इन सब में आती है। नहीं भाई वो नहीं लगता है, वो पता है बहुत ही ओवर लगती है गाड़ी और समझ में नहीं आता है बंदा करना क्या चाह रहा है और कर क्या दिया, ऐसा भी होता है। तो ये जो डिग्गी विग्गी में स्टेपनी वगैरह लगाते हैं ना, ये चीज़ें हटाओ। उसके बाद जैसे कि इस गाड़ी में आप देख सकते हो, अगर आप इसका डिज़ाइन देखोगे ना तो ये रूफ रेल्स लाइक डिज़ाइन बना ही नहीं है, ये सिंपल डिज़ाइन बनाया गया है। बट बहुत से लोग इसमें रूफ रेल्स लगा लेते हैं। और भाई एक बार सोचो आप इसमें आप रूफ रेल्स लगा लोगे कैसा लुक आएगा। मैंने मोस्टली ये देखा है जो टैक्सी गाड़ियाँ चलती है ना, उनमें सबसे ज़्यादा ये चीज़ इंस्टॉल करते हैं, और सच्चाई यही है कि इससे गाड़ी का लुक ख़त्म हो जाता है। तो जो ये रूफ रेल्स वगैरह है इसको हटाओ। उसके बाद कुछ ऐसी MODIFICATION होती है जिसको मैं छपरी MODIFICATION कहता हूँ, वो भी अवॉइड करो, उसका मैं नाम नहीं लूँगा, बहुत सारी आप समझ चुके होगे, आपने देखी होंगी गाड़ियाँ, तो उन चीज़ों को अवॉइड करो। आज की वीडियो में आपको मैंने पांच ऐसी MODIFICATION बताई जिससे आपकी गाड़ी बहुत ही ज़्यादा बेकार लगती है, ओवर लगती है। कोशिश करिएगा आप इन चीज़ों को अवॉइड करें। अवॉइड नहीं कर सकते हैं तो कुछ मिनिमम करें, मतलब कुछ ना कुछ हटाएं या फिर कम करें अपनी गाड़ी। तो भाई आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं ऐसी अगली मज़ेदार वीडियो के साथ। Till then keep supporting, keep sharing. Custom Mania shining off. Thanks for watching.